Hello students, C B S E का थर्टी परसेंट तक सिलेबस रिड्यूस किया गया। उसके बाद काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का यहाँ पे कमेंट आया क्या नीट एंड जेई का भी सिलेबस रिड्यूस होगा, नीट टू थाउजेंड ट्वेंटी का, नीट टू थाउजेंड ट्वेंटी वन का। और यहाँ पे काफ़ी सारी फेक न्यूज़ेस, फेक वीडियोज़ मैंने देखे। और आज HRD Minister का भी इसके रिगार्डिंग एक ट्वीट आया, जिस ट्वीट में उन्होंने कहा कि सीबीएसई सिलेबस के कुछ टॉपिक की कटौती पर अधूरी जानकारी के आधार पर कई टिप्पणियाँ की गईं। इन टिप्पणियों के माध्यम से झूठ और सनसनी फैलाई जा रही है। तो एक नव भारत टाइम का ये आर्टिकल है। इस आर्टिकल में भी यहाँ पे ये लिखा है कि नीट और जेईई मेंस का सिलेबस के रिडक्शन की भी मांग उठने लगी है। क्या वो सिलेबस भी कम हो सकता है? सीबीएसई के बाद कम होगा नीट एंड जेई का सिलेबस। तो मैं आपको यहाँ पे कुछ पॉइंट बताता हूँ। सीबीएसई का जो पैटर्न है, सीबीएसई जो है वो एनसीईआरटी फॉलो करता है। सीबीएसई और एनसीईआरटी ने दोनों मिलकर ये सिलेबस में कटौती की। अब यहाँ पे जो नीट का पैटर्न है वो सीबीएसई का नहीं, एनसीईआरटी बेस्ड है। तो एनसीईआरटी ने अपनी बुक्स में कोई भी चेंजमेंट नहीं किया, केवल ये टॉपिक जो है वो उस करिकुलम से हटा दिए हैं कि इस साल आप सीबीएसई बोर्ड के स्टूडेंट्स को ये करिकुलम में नहीं है, इससे क्वेश्चंस उनको नहीं आएंगे, ये टॉपिक उनके सिलेबस में नहीं है। तो एनसीईआरटी की बुक्स में चेंजमेंट नहीं हुआ है। जो स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि एनसीईआरटी की बुक्स में चेंजमेंट हुआ है, तो एनसीईआरटी की बुक्स चेंज नहीं हुई हैं, जिसके हिसाब पे कोई भी नीट के सिलेबस में अभी चेंजमेंट का कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं है। और नीट टू थाउजेंड ट्वेंटी के सिलेबस के लिए अगर आपसे कोई बोल रहा है तो नीट टू थाउजेंड ट्वेंटी का सिलेबस बिल्कुल भी यहाँ पे चेंज नहीं है, वही सिलेबस है जो पहले आपका अनाउंसमेंट किया जा चुका है। सेकेंड थिंग, अगर आपसे कोई कह रहा है कि नीट का भी चेंज हो गया है, जेईई मेंस का भी चेंज हो गया या फिर होगा, तो ऑफिशियल अपडेट का वेट करें। ऑफिशियल जब तक अपडेट नहीं आएगा तब तक आप किसी भी न्यूज़ पे बिलीव मत करें। सेकेंड पॉइंट is that कि अगर आपका नीट एंड जेई इसके अकॉर्डिंग अगर आपका सिलेबस बनाएगा, फिर भी ये जो टॉपिक्स हैं वो बेसिक्स टॉपिक है। फिजिक्स में से अगर कोई बेसिक्स हटा दें तो फिर भी आपको बेसिक्स पढ़ने पड़ेंगे, क्योंकि फिजिक्स एक ऐसा है जिससे लिंक्ड एक दूसरे से रहेगा। केमिस्ट्री में भी अगर कोई एक्सेप्शन आपका हटा दिया जाएगा तो फिर आपको वो पढ़ाया जाता है। आप कोचिंग्स में देखते हैं कि पहले जो छः सात क्वेश्चन बाहर से पूछे जाते हैं उनके टॉपिक्स अभी भी आपको पढ़ाए जाते हैं। तो ऐसा नहीं है। तो सिलेबस में कोई भी रिडक्शन यहाँ पे ऑफिशियल अपडेट नहीं है। ऑफिशियल अपडेट का वेट कीजिए। किसी भी न्यूज़ को सच मान के या फिर उस न्यूज़ को ही मान के टेंशन मत लीजिए आप लोग, क्योंकि जैसे ही ऑफिशियल अपडेट आएगा वो मैं आपको बता दूंगा। Thank you.